नमस्कार दोस्तों, Speed gyan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नवंबर Current Affairs के टॉप मोस्ट 50 एमसीक्यू क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे जो भी वीडियोज़ हम डालें उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। आज की क्लास शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला टायर पार्क बनेगा? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, बी है गोवा, सी है उत्तराखंड और डी है पश्चिम बंगाल। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। जो देश का पहला टायर पार्क है वो कहाँ बना है? वो बना है पश्चिम बंगाल में। इसमें सभी चीज़ें क्या है, टायर की बनी हुई है। ठीक है, जो पुराने टायर्स हैं उनकी सभी चीज़ें बनी हुई हैं। और अगर बात की जाए पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क, तो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ बनेगा? तो वो बनेगा असम में। ठीक है, मल्टी मॉडल पार्क वो बनेगा असम में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एनएसजी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है? ऑप्शन ए है राकेश अस्थाना, बी है अजीत डोभाल, सी है एस एस देसवाल और डी है ए पी माहेश्वरी। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी एस एस देसवाल। ठीक है, इनका पूरा नाम है सुरजीत सिंह देसवाल, सुरजीत सिंह देसवाल। और इसने किसकी जगह ली है? तो इसने जगह ली है ए के सिंह की, ए के सिंह की जगह। ठीक है, और ये क्या है? ये आईटीबीपी यानी कि भा-, भारत तिब्बत सीमा पुलिस के महानिदेशक, जो आईटीबीपी है उसके जो महानिदेशक है वो भी कौन है? एस एस देसवाल। ठीक है, एनएसजी इसकी फुल फॉर्म होती है national security guard, national security guard. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेता को यूएनडीपी के द्वारा स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है सलमान खान, बी है सोनू सूद, सी है शाहिद कपूर और डी है जॉन अब्राहम। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी सोनू सूद को। जो स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड है, एक्शन अवार्ड है, वो मिला है सोनू सूद को। ठीक है, जो यूएनडीपी होती है उसका फुल फॉर्म क्या होता है? United Nations Development Programme, United Nations Development Programme. और इनको किसके लिए मिला है ये? ये मिला है इनको निस्वार्थ भाव से मदद करने और लाखों प्रवासियों को घर पहुंचाने के लिए। जो उन्होंने लॉकडाउन में लाखों प्रवासियों को निस्वार्थ भाव से घर पहुंचाया था, इस चीज के लिए क्या मिला है इसको? Special humanitarian action award. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ पुरस्कार 2019-20 घोषित हुए हैं। पुरुष वर्ग में फुटबॉलर ऑफ द ईयर किसे दिया गया है? ऑप्शन ए है गुरप्रीत सिंह संधू, बी है संदेश जिगन, सी है उत्तम सिंह और डी है अनिरुद्ध थप्पा। अनिरुद्ध थप्पा। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए गुरप्रीत सिंह संधू। जो पुरुष वर्ग में फुटबॉलर ऑफ द ईयर है वो चुना गया है गुरप्रीत सिंह संधू को। कहाँ से ये? ये है पंजाब से, ठीक है। और अगर बात की जाए महिला वर्ग में फुटबॉलर ऑफ द ईयर, तो महिला वर्ग में किसे चुना गया है? वो चुना गया है संजू यादव को। कहाँ से ये? ये है हरियाणा से। जो संजू यादव है वो है हरियाणा से। और जो ये पुरस्कार है ये किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये दिया जाता है ए I double F यानी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा, ठीक है। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, इसके द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच द्विवार्षिक नौसैनिक अभ्यास जीमैक्स 20 शुरू हुआ है? जो जीमैक्स 20 है वो किन किन के बीच शुरू हुआ है? ऑप्शन ए है अमेरिका, बी है चीन, सी है रूस और डी है जापान। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी जापान। जो जीमैक्स 20 है वो भारत और जापान के बीच शुरू हुआ है, ठीक है। जीमैक्स की फुल फॉर्म क्या होती है? जीमैक्स की फुल फॉर्म होती है Japan and India maritime exercise, Japan और इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, ठीक है। और जो नौसेना प्रमुख है, नौसेना प्रमुख, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है एडमिरल करमबीर सिंह। कौन है वो? एडमिरल करमबीर सिंह, ठीक है। और जो ये जीमैक्स 20 है ये कौन सा संस्करण है? ये चौथा संस्करण है, फोर्थ संस्करण, ठीक है। और ये हुआ है उत्तरी अरब सागर में। कहाँ शुरू हुआ है ये? उत्तरी अरब सागर में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राफेल लड़ाकू विमान को उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट कौन बनी है? ऑप्शन ए है शिवांगी सिंह, बी है अवनी चतुर्वेदी, सी है भावना कंठ और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए शिवांगी सिंह। राफेल लड़ाकू विमान को उड़ाने वाली पहली भारतीय महिला पायलट है शिवांगी सिंह। कहाँ से ये? ये है यूपी से, यानी कि उत्तर प्रदेश से, ठीक है। और अगर बात करूं मैं वायुसेना प्रमुख, वायुसेना प्रमुख, तो वायुसेना प्रमुख कौन है? वो है राकेश कुमार सिंह भदौरिया, राकेश कुमार सिंह भदौरिया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी वैश्विक जोखिम सूचकांक 2020 में भारत का क्या स्थान रहा है? ऑप्शन ए है नवासीवा, बी है अठासीवा, सी है सतासीवा और डी है छियासीवा। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नवासीवा। जो वैश्विक जोखिम सूचकांक 2020 है उसमें भारत का स्थान रहा है नवासीवा। कितने देशों की लिस्ट थी वो? वो थी एक सौ इक्यासी देशों की सूची, ठीक है। उसमें एक सौ इक्यासी देशों की सूची में भारत का स्थान रहा है नवासीवा। और पहले स्थान पर कौन रहा है? तो पहले स्थान पर रहा है वनुआटू देश, वनुआटू देश। अगला क्वेश्चन है, 12 दिसंबर 2020 पेरिस जलवायु समझौते की पांचवी वर्षगांठ पर आयोजित होने वाले ग्लोबल क्लाइमेट समिट का आयोजन कौन करेगा? ऑप्शन ए है संयुक्त राष्ट्र, बी है ब्रिटेन, सी है अमेरिका और डी है ए एंड बी। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है option D A and B. यानी जो पेरिस जलवायु समझौते की पांचवी वर्षगांठ पर आयोजित होने वाले ग्लोबल क्लाइमेट समिट समिट का आयोजन कौन करेगा? संयुक्त राष्ट्र और ब्रिटेन, यूनाइटेड नेशन और ब्रिटेन दोनों मिलकर करेंगे, ठीक है। अगर यू यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो इसके महासचिव कौन है? महासचिव, तो यूएन के महासचिव है एंटोनियो गुटेरेस, एंटोनियो गुटेरेस, ठीक है। और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन है? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर, तो वो है बोरिस जॉनसन, बोरिस जॉनसन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन ने 2020 की 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भा, किन भारतीयों को शामिल किया है? ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी, बी है प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता, सी है आयुष्मान खुराना और डी है उपयुक्त तीनों। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उपयुक्त तीनों। टाइम मैगजीन ने 2020 की 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में किन किन भारतीयों को शामिल किया है? तो वो है नरेंद्र मोदी, प्रोफेसर रविंद्र गुप्ता और आयुष्मान खुराना, तीनों को इसमें शामिल किया है, ठीक है। और जो ये टाइम मैगजीन है ये कहाँ की पत्रिका है? तो ये है अमेरिका की पत्रिका, ठीक है, जो न्यूयॉर्क शहर में छपती है, न्यूयॉर्क शहर में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस देश की नेवी के साथ मिलकर पैसेज एक्सरसाइज की आरंभ की? जो पैसेज पैसेज एक्सरसाइज है वो आरंभ की। ऑप्शन ए है अमेरिकी नौसेना, बी है ऑस्ट्रेलियाई नौसेना, सी है रूसी सेना और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलियाई नौसेना, ठीक है। किसके साथ की? ऑस्ट्रेलियाई नौसेना के साथ।
और ये कहाँ पे हुआ है? जो ये अभ्यास है ये हो रहा है पूर्वी हिंद महासागर, पूर्वी हिंद महासागर। अगला क्वेश्चन है, इटालियन ओपन 2020 के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? ऑप्शन ए है नोवाक जोकोविच, बी है रोजर फेडरर, सी है राफेल नडाल और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। जो इटालियन ओपन 2020 है पुरुष वर्ग का खिताब वो जीता है नोवाक जोकोविच ने। कहाँ से है ये? ये है सर्बिया से, सर्बिया, ठीक है। और इसने किसको हरा कर ये जीता है? तो इसने हराया है अर्जेंटीना के डिएगो स्वार्जमैन को, डिएगो स्वार्जमैन कहाँ के? अर्जेंटीना के। और जो रोजर फेडरर है ये कहाँ के हैं? ये है स्विट्जरलैंड के, स्विट्जरलैंड। और राफेल नडाल है स्पेन के। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व बैंक के द्वारा जारी मानव पूंजी सूचकांक यानी कि ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में भारत को क्या स्थान मिला है? ऑप्शन ए है 111, बी है 113, सी है 115 और डी है 116। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 116। जो ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 है उसमें भारत को स्थान मिला है 116वां, ठीक है। और कितने देशों में मिला है? ये थी एक सौ चौहत्तर देशों की सूची, एक सौ चौहत्तर देशों में भारत को स्थान मिला है 116वां। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में ब्रिक्स देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की 10वीं बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की? ऑप्शन ए है रूस, बी है ब्राजील, सी है चीन और डी है दक्षिण अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए रूस। ब्रिक्स देशों में 10वीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? वो की है रूस ने, ठीक है। और भारत की तरफ से राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन थे? वो थे अजीत डोभाल, जिन्होंने इसकी प्रतिनिधित्व किया, भारत की तरफ से प्रतिनिधित्व किया अजीत डोभाल ने। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पुस्तक आज़ादी किसने लिखी है? जो पुस्तक है आज़ादी वो किसने लिखी है? ऑप्शन ए है अरुंधति रॉय, बी है किरण देसाई, सी है अनिता नायर और डी है अनुराधा शर्मा। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अरुंधति रॉय। जो हाल ही में पुस्तक लिखी गई है आज़ादी वो लिखी गई है अरुंधति रॉय के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को एशिया गेम चेंजर अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है संजीव कपूर, बी है विकास खन्ना, सी है गगन आनंद और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी विकास खन्ना। जो भारतीय है एशिया का गेम चेंजर अवार्ड 2020 वो मिला है विकास खन्ना को। ये क्या है? ये एक मास्टर शेफ है, ठीक है। और इनको किसके लिए मिला है ये? इस, इनको मिला है कोविड महामारी के दौरान लाखों लोगों को भोजन वितरण अभियान, यानी कि जो फीड इंडिया है, फीड इंडिया के माध्यम से खाना खिलाने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सितंबर 2020 में आयोजित जी ट्वेंटी देशों के लिए पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत की ओर से किसने हिस्सा लिया? ऑप्शन ए है नरेंद्र मोदी, बी है राजनाथ सिंह, सी है अमित शाह और डी है प्रकाश जावड़ेकर। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है। जो आयोजित जो जी ट्वेंटी देशों के लिए पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में भारत की ओर से हिस्सा लिया था वो है प्रकाश जावड़ेकर। और ये किस चीज़ के मंत्री हैं? तो ये है पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन एवं वन मंत्री, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राज्यसभा का उपसभापति पुनः किसे चुना गया है? ऑप्शन ए है हरिवंश नारायण सिंह, बी है एम वेंकैया नायडू, सी है ओम बिरला और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हरिवंश नारायण सिंह। इनको क्या किया गया है? राज्यसभा का उपसभापति पुनः चुना गया है, ठीक है। और जो एम वेंकैया नायडू है वो क्या है? वो है सभापति, राज्यसभा के सभापति। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को विश्व बैंक में कार्यकारी निदेशक बनाया गया है? ऑप्शन ए है राजेश खुल्लर, बी है रजनीश कुमार, सी है हरीश चंद्र और डी है किरण देसाई। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राजेश खुल्लर। जो राजेश खुल्लर है उनको विश्व बैंक में कार्यकारी निदेशक बनाया गया है, ठीक है। राजेश खुल्लर कहाँ से है? ये है हरियाणा से, ठीक है। और जो विश्व बैंक का अध्यक्ष है, विश्व बैंक का अध्यक्ष वो कौन है? वो है डेविड मलपास, डेविड मलपास। और विश्व बैंक कहाँ है? तो विश्व बैंक है वाशिंगटन डीसी, यूएसए में, यूएसए में। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ द्विपक्षीय टू प्लस टू अंतर्स्तरीय बैठक का आयोजन किया है? ऑप्शन ए है इजराइल, बी है अमेरिका, सी है चीन और डी है सऊदी अरब। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका। अमेरिका के साथ भारत ने द्विपक्षीय टू प्लस टू अंतर्स्तरीय बैठक का आयोजन किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 महिला वर्ग में किसने जीता है? ऑप्शन ए है नाओमी ओसाका, बी है मार्टिना हिंगिस, सी है सेरेना विलियम्स और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए नाओमी ओसाका। ठीक है, इन्होंने क्या किया है? इन्होंने यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2020 जीता है नाओमी ओसाका। कहाँ की है ये? ये है जापान की, जापान। और किसको हराया? इसने हराया बेलारूस की, बेलारूस की विक्टोरिया अजारिका को, विक्टोरिया अजारिका, इनको हराकर इन्हें ये टेनिस टूर्नामेंट जीता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सत्यपाल मलिक को कौन से राज्य का राज्यपाल बनाया गया है? ऑप्शन ए है गोवा, बी है मेघालय, सी है यूपी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है, इनका राइट आंसर है ऑप्शन बी मेघालय। जो सत्यपाल मलिक है, अब उनको कौन से राज्य का राज्यपाल बनाया गया है? तो वो है मेघालय। और मेघालय से पहले वो कौन से राज्य के राज्यपाल थे? तो गोवा से पहले वे थे, गोवा से पहले थे वो, यानी कि मेघालय से पहले थे वो गोवा के। मेघालय से पहले किस राज्य के राज्यपाल थे, थे गोवा के। ठीक है, और गोवा के अब कौन है राज्यपाल? तो गोवा के अब है भगत सिंह कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? ऑप्शन ए है राकेश अस्थाना, बी है एस एस देसवाल, सी है जावेद अख्तर और डी है पूर्णिमा अरोड़ा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए राकेश अस्थाना। ठीक है, जो बीएसएफ के नए महानिदेशक बने हैं वो है राकेश अस्थाना। बीएसएफ की फुल फॉर्म क्या होती है? तो बीएसएफ की फुल फॉर्म होती है border security force, border security force. और इसका मुख्यालय है, मुख्यालय है न्यू दिल्ली, यानी कि नई दिल्ली में।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए है डोनाल्ड ट्रंप, बी है सर डेविड एटनबरो, सी है नरेंद्र मोदी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option B sir David Attenborough. ठीक है, जो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार है वो मिला है सर डेविड एटनबरो। ये कहाँ के हैं? ये है अमेरिका के, अमेरिका के। और जो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार है वो किसके लिए मिलता है? तो यह पुरस्कार शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए प्रदान किया जाता है और ये हर साल प्रदान किया जाता है, यानी कि हर साल ये वितरित किया जाता है। तो अब की बार किसको सम्मानित किया गया है? सर डेविड एटनबरो को, अमेरिका के हैं ये। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत को संयुक्त राष्ट्र महिला आयोग का सदस्य कितने वर्ष के लिए बनाया गया है? ऑप्शन ए है दो वर्ष, बी है तीन वर्ष, सी है चार वर्ष। तो इसका राइट आंसर है चार वर्ष के लिए। ठीक है, जो संयुक्त राष्ट्र महिला आयोग का अध्यक्ष है वो बनाया गया है चार वर्ष के लिए। ठीक है, और राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है? तो वो है ये रेखा शर्मा, रेखा शर्मा। ठीक है, और ये चार वर्ष के लिए कब कब है ये? ये 2021 से 2025 तक बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बाय बाय कोरोना नाम से लिखी नई दुनिया की पहली वैज्ञानिक कार्टून पुस्तिका के लेखक कौन हैं? ऑप्शन ए है डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव, बी है सुमन दुबे, सी है एन के सिंह और डी है सरप्रीत सिंह। तो इसका राइट आंसर है option A doctor Pradeep Srivastava. ठीक है, ये है senior principal scientist, senior principal scientist at C S I R में। ठीक है, यानी कि लखनऊ यूपी में, लखनऊ यूपी में इन्होंने क्या किया है? बाय बाय कोरोना नामक की लिखी नई दुनिया की पहली वैज्ञानिक कार्टून पुस्तिका के लेखक कौन है? डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2020 में मालाबार नौसैनिक अभ्यास कहाँ शुरू हुआ? ऑप्शन ए है अरब सागर, बी है बंगाल की खाड़ी, सी है जापान सागर और डी है प्रशांत महासागर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बंगाल की खाड़ी। जो मालाबार नौसैनिक अभ्यास है वो कहाँ हुआ है? वो हुआ है बंगाल की खाड़ी में। ठीक है, और जो मालाबार नौसैनिक अभ्यास है किस किस देशों के बीच, किन किन देशों के बीच होता है? तो ये होता है भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। किन किन के बीच हुआ है? भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया अब की बार पहली बार, यानी कि पहली बार इस युद्ध अभ्यास में शामिल हुई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? ऑप्शन ए है क्रिस गेल, बी है किरण पोलार्ड, सी है एबी डिविलियर्स और डी है एम एस धोनी। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए क्रिस गेल। ठीक है, कौन है? क्रिस गेल। कौन से देश के हैं ये? ये है वेस्ट इंडीज के, वेस्ट इंडीज। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार में किस भारतीय फिल्म को बेस्ट ओरिजिनल पुरस्कार का स्कोर का पुरस्कार दिया गया है? ऑप्शन ए है न्यूटन, बी है राजी, सी है गली बॉय और डी है दंगल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी गली बॉय। चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार भारतीय फिल्म को बेस्ट ओरिजिनल स्कोर पुरस्कार मिला है, वो फिल्म है गली बॉय। ठीक है, इसके जो हीरो हैं, एक्टर है, वो है रणवीर सिंह, रणवीर सिंह। और जो हीरोइन है वो है आलिया भट्ट, आलिया भट्ट। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महिला आईपीएल 2020 संस्करण का टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? ऑप्शन ए है पेटीएम, बी है जियो, सी है ड्रीम इलेवन और डी है ओप्पो। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जियो। जो महिला आईपीएल 2020 संस्करण है उसका टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? वो था जियो। ठीक है, और अगर पुरुष वर्ग की बात करें, पुरुष वर्ग, जो पुरुष वर्ग का आईपीएल 2020 हुआ है उसमें टाइटल स्पॉन्सर कौन थे? तो उसमें टाइटल स्पॉन्सर थे ड्रीम इलेवन। ठीक है, पुरुष वर्ग में थे ड्रीम इलेवन और महिला वर्ग का था जियो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कानून बनाकर मास्क को अनिवार्य करने वाला पहला राज्य कौन सा है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, बी है महाराष्ट्र, सी है उत्तर प्रदेश और डी है राजस्थान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी राजस्थान। इन्होंने क्या किया है? कानून बनाकर मास्क को अनिवार्य किया है। ठीक है, और सीएम कौन है यहाँ के? तो सीएम है अशोक गहलोत, अशोक गहलोत। और गवर्नर कौन है? राज्यपाल कौन है? राज्यपाल है यहाँ के कलराज मिश्र, कलराज मिश्र। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में न्यूजीलैंड के पहली भारतीय मूल मंत्री कौन बनी है? भारतीय मूल की कौन मंत्री बनी है? ऑप्शन ए है मिट्टी अग्रवाल, बी है शिवांगी सिंह, सी है प्रियंका राधाकृष्ण और डी है अनुराधा अग्रवाल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रियंका राधाकृष्ण। इनको ये क्या बनी है? ये न्यूजीलैंड में मंत्री बनी है। ठीक है, और ये कहाँ की है? इनका जन्म हुआ था चेन्नई में, चेन्नई में, ठीक है। और ये लेबर पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगी। और न्यूजीलैंड का प्राइम मिनिस्टर कौन है? न्यूजीलैंड का प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर है जेसिका अर्डर्न, जेसिका अर्डर्न। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट इनकम टैक्स छूट पाने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? ऑप्शन ए है एम आई सी रेडवुड, बी है फर्स्ट गल्फ बैंक, सी है एगिथा ग्रुप और डी है स्पेस एक्स। तो इसका राइट आंसर है option A Mike Redwood. Mike Redwood ये है हंड्रेड परसेंट इनकम टैक्स छूट पाने वाली पहली कंपनी, भारत में हंड्रेड परसेंट इनकम टैक्स छूट पाने वाली पहली कंपनी। और ये कौन से देश की कंपनी है? ये है अबू धाबी, ये अबू धाबी की कंपनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के सीएम ने देश की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली मिनी ट्रेन का उद्घाटन किया? ऑप्शन ए है आंध्र प्रदेश, बी है केरल, सी है गोवा और डी है उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी केरल। केरल राज्य के सीएम ने देश की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली मिनी ट्रेन का उद्घाटन किया। और केरल के सीएम कौन है? तो सीएम है पिनाराई विजयन, पिनाराई विजयन, ठीक है। और गवर्नर है यहाँ के, जो गवर्नर है, गवर्नर है यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बस की बस लॉन्च की? ऑप्शन ए है नीदरलैंड, बी है स्कॉटलैंड, सी है आयरलैंड और डी है न्यूजीलैंड। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी स्कॉटलैंड, ठीक है। स्कॉटलैंड देश ने दुनिया की पहली हाइड्रोजन संचालित डबल डेकर बस की लॉन्च की, ठीक है, डबल डेकर बस। और स्कॉटलैंड की राजधानी है एडिनबर्ग, एडिनबर्ग। अगला क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध किसे चुना गया? ऑप्शन ए है तपन कुमार जोशी, बी है राजेंद्र सिंह, सी है मोहम्मद मुश्ताक अहमद और डी है ज्ञानेंद्रो निंगोबम। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ज्ञानेंद्रो निंगोबम। तो इनको क्या किया गया है? हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, वो भी निर्विरोध, ठीक है। और इनसे पहले कौन थे? तो इनसे पहले थे मोहम्मद मुश्ताक अहमद, ठीक है, यानी कि इन्होंने मोहम्मद मुश्ताक अहमद की जगह ली है। और जो ये ज्ञानेंद्र निंगोबम है ये है मणिपुर से, मणिपुर से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला सैंडलवुड संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन ए है भोपाल, बी है वाराणसी, सी है मैसूर और डी है रायपुर। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मैसूर, ठीक है। भारत का पहला सैंडलवुड संग्रहालय किस राज्य में किया जाएगा? तो वो है मैसूर में। मैसूर कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है कर्नाटक में, ठीक है। और कर्नाटक के सीएम है B S Yediyurappa, B S Yediyurappa, ठीक है। और राज्यपाल हैं यहाँ के, गवर्नर हैं वजूभाई वाला, वजूभाई वाला, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक के लेखक कौन है? द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है शशि थरूर, बी है अरुंधति रॉय, सी है देशमुख पांडे और डी है अनुराग शर्मा। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है option A Shashi Tharoor. The battle of belonging इसके लेखक हैं शशि थरूर, ठीक है। ये ये एमपी हैं, कहाँ से है ये? ये केरल से एमपी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस टाइगर रिजर्व में इतिहास में पहली बार महिलाओं को गार्ड के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है कार्बेट टाइगर रिजर्व, बी है दूधवा टाइगर रिजर्व, सी है कान्हा टाइगर रिजर्व और डी है औरंग टाइगर रिजर्व। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है option A Corbett tiger reserve, ठीक है। जो कार्बेट टाइगर रिजर्व है इसमें इतिहास में पहली बार महिलाओं को गार्ड के रूप में नियुक्त किया है। और ये कहाँ पे है? कार्बेट टाइगर रिजर्व है उत्तराखंड में, उत्तराखंड, ठीक है। और ये दूधवा टाइगर रिजर्व है, ये है यूपी में, यानी कि उत्तर प्रदेश में। कान्हा टाइगर रिजर्व है, ये है एमपी में, यानी मध्य प्रदेश में। और जो औरंग टाइगर रिजर्व है, औरंग टाइगर रिजर्व ये है असम में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने कौन सी मैसेजिंग ऐप लॉन्च की जो सैनिकों के लिए सुरक्षित वॉइस वीडियो कॉलिंग और टेक्स्ट की सेवा प्रदान करेगी? ऑप्शन ए है एआरएम, बी है एसएआई, सी है बीओटी और डी है एनईटी। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी एसएआई, ठीक है। एसएआई इसका फुल फॉर्म होता है secure application for Indian army, secure application for Indian army, ठीक है। ये क्या करेगा? ये एक मैसेजिंग ऐप है, ठीक है, जो सैनिकों के लिए सुरक्षित वॉइस वीडियो कॉलिंग और टेक्स्ट की सेवा प्रदान करेगी। और जो थल सेना है हमारी, तो इसके प्रमुख कौन है? तो थल सेना के प्रमुख है मनोज मुकुंद नरवणे, मनोज मुकुंद नरवणे। अगला क्वेश्चन है, उस अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का नाम बताइए जिसको इसरो ने 7 नवंबर को P S L V C forty nine rocket से लॉन्च किया। ऑप्शन ए है N O S zero two, B है ई ओ एस जीरो एक, सी है के ओ एस जीरो टू और डी है ए ओ एस जीरो एक। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है option B E O S zero one. जो P S L V C forty nine rocket है उसने किसको लॉन्च किया? E O S zero one. P S L V इसकी फुल फॉर्म होती है polar satellite, polar satellite launch vehicle, ठीक है। और जो इसरो है, इसरो, इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? इसरो के वर्तमान अध्यक्ष है के सिवन, ठीक है। और इसका मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, बेंगलुरु में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देश के अगले मुख्य सूचना आयुक्त सी आई सी किसे नियुक्त किया जाएगा? ऑप्शन ए है यशवर्धन कुमार सिन्हा, बी है ब्रजेश मिश्रा, सी है केशव गोखले और डी है शिवशंकर मेनन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए यशवर्धन कुमार सिन्हा। इनको क्या किया गया है? देश के अगले मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया जाएगा, ठीक है। सीआईसी फुल फॉर्म होती है chief information commission, chief information commission, ठीक है। और इन्होंने किसकी जगह ली है? तो इन्होंने जगह ली है सुधीर भार्गव की जगह, सुधीर भार्गव की जगह। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा डबल डेकर फ्लाईओवर किस राज्य में बनाया जा रहा है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, बी है बिहार, सी है महाराष्ट्र और डी है हरियाणा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बिहार। जो भारत का सबसे बड़ा डबल डेकर फ्लाईओवर है वो बनाया जा रहा है बिहार में, ठीक है, बिहार के छापरा में। बिहार के सीएम कौन है? बिहार के सीएम है नीतीश कुमार। और राज्यपाल यानी कि गवर्नर कौन है? तो वो है फागू चौहान, फागू चौहान। अगला क्वेश्चन है, नमामि गंगे प्रोजेक्ट्स के लिए कौन भारतीय सुपर हीरो ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है शक्तिमान, बी है चाचा चौधरी, सी है बिल्लू और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी चाचा चौधरी, ठीक है। जो नमामि गंगे प्रोजेक्ट है उसके लिए चाचा चौधरी को सुपर हीरो ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है, जो बिडेन संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के कौन से राष्ट्रपति चुने गए हैं? ऑप्शन ए है चौवालीसवें, बी है पैंतालीसवें, सी है छियालीसवें और डी है सैंतालीसवें। तो इसका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी छियालीसवें। जो जो बिडेन है वो कौन से राष्ट्रपति चुने गए हैं? वो चुने गए हैं छियालीसवें। इनसे पहले कौन थे? इनसे पहले थे डोनाल्ड ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप। जो जो बिडेन है इनकी पार्टी का क्या नाम है? तो इनकी पार्टी है डेमोक्रेटिक पार्टी, डेमोक्रेटिक पार्टी, ठीक है। और जो उपराष्ट्रपति पद पर नियुक्त की गई हैं, जो उपराष्ट्रपति पद पर नियुक्त की गई है उनका नाम है कमला हैरिस, जो भारतीय मूल की हैं, ठीक है। कमला हैरिस जो भारतीय मूल की है उनको उपराष्ट्रपति पद के लिए चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, नए आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शन ए है इमरान ख्वाजा, बी है शशांक मनोहर, सी है ग्रेग बार्कले और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option C Greg Barclay. Greg Barclay को आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, ठीक है। और ये जो ग्रेग बार्कले हैं ये कहाँ के हैं? ये है ओकलैंड, ओकलैंड के निवासी, ठीक है। और ये 2012 से न्यूजीलैंड क्रिकेट के डायरेक्टर थे, डायरेक्टर 2012 से क्या थे? न्यूजीलैंड क्रिकेट के डायरेक्टर थे, लेकिन अब इनको आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2020 में बुकर पुरस्कार किसने जीता है? ऑप्शन ए है अवनी जोशी, बी है डगलस स्टुअर्ट, सी है संतोष राणा और डी है अनुराग बसु। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी डगलस स्टुअर्ट, ठीक है। डगलस स्टुअर्ट को 2020 में बुकर पुरस्कार मिला है, ठीक है। इन्हें कौन सी बुक के लिए, ये उपन्यास के लिए मिला है? तो इन्होंने मिला है सुगी बेन के लिए, सुगी बेन, ठीक है। ये इनके द्वारा लिखी गई थी। और ये कहाँ के हैं? ये है न्यूयॉर्क के, ठीक है। कहाँ के हैं? न्यूयॉर्क के। अगला क्वेश्चन है, कोयले से बिजली बनाने वाला पहला देश कौन सा है? ऑप्शन ए है संयुक्त अरब अमीरात, बी है सऊदी अरब, सी है मिस्र और डी है कतर। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए संयुक्त अरब अमीरात। यानी कि जो संयुक्त अरब अमीरात है वो कोयले से बिजली बनाने वाला पहला देश है। कोयले से बिजली बनाने वाला पहला देश कौन सा है? संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। इसकी कैपिटल है अबू धाबी, अबू धाबी। अगला क्वेश्चन है, नगर निगम ने किस राज्य में प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ की पहल शुरुआत की है? ऑप्शन ए है उत्तराखंड, बी है उत्तर प्रदेश, सी है हरियाणा और डी है राजस्थान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। ठीक है, जो उत्तराखंड राज्य है इन्होंने किसकी पहल की है? प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ। ठीक है, प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ। अगला क्वेश्चन है, अंडमान और निकोबार कमान ने निम्नलिखित में से किस द्वीप पर संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास कोड बुल स्ट्राइक किया है? ऑप्शन ए है चतरा द्वीप, बी है लिटिल अंडमान, सी है टेरेसा द्वीप और डी है दक्षिण अंडमान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी टेरेसा द्वीप। ठीक है, कहाँ है? टेरेसा द्वीप। और ये टेरेसा द्वीप कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है निकोबार आइसलैंड में। ठीक है, ये निकोबार आइसलैंड का हिस्सा है। और जो ये संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास कोड यानी बुल स्ट्राइक है, ये किस किस के बीच होता है? तो ये हमारी तीनों सेनाओं यानी कि थल सेना, जल सेना और वायु सेना, तीनों के बीच अभ्यास किया जाता है ताकि इनके बीच का अंतर कम हो और जो तालमेल है, इनके बीच जो तालमेल है उस पर ध्यान केंद्रित किया जा सके। अगला क्वेश्चन है, पंज भारत के प्रथम सौर आधारित जलापूर्ति परियोजना किस राज्य में शुरू की गई है? ऑप्शन ए है अरुणाचल प्रदेश, बी है गुजरात, सी है सिक्किम और डी है केरल। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में भारत के प्रथम सौर आधारित जलापूर्ति परियोजना शुरू की गई है, ये पहला राज्य है। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर ले ताकि आगे जो भी हम वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके और जो भी आपके डाउट्स हो उनको कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.